So hi guys, welcome again. Third warning of the season and third time Bitcoin crashed again and we are saved. कल एक लाइन बोली थी, we might be late but we will be at least safe. वो लाइन एग्जैक्टली मैच हो गई इतनी जल्दी, ये मैंने सोचा भी नहीं था। फिलहाल बात करेंगे, bitcoin ब्लीड कर रहा है, ऑल्ट कॉइन ब्लीड कर रही है, हमें अभी क्या करना चाहिए और हम क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं जनवरी फरवरी मंथ के अंदर। साथ ही साथ एक ऐसा टास्क मैं आप लोगों को देना चाहूंगा जो कि इस बियर मार्केट में भी I do believe, चाहे वो अपॉर्चुनिटी मैं मिस कर दूं लेकिन शायद आप लोग वो अपॉर्चुनिटी को मिस ना करें। तो मैं आपको एक ऐसा टास्क देना चाहूंगा जो कि नेक्स्ट 24 आवर्स में आप सब लोगों को अपने लिए, अपने प्रॉफिट के लिए पूरा करना है। और अगर आपने वो उसको 3-4 घंटे दे दिए, I can bet आपको ऐसी ऐसी अपॉर्चुनिटीज दिखाई देगी जो कि लोगों को मिस हो जाती है। उसके बाद वो कहते हैं शिट, काश मैं उसके ऊपर एंट्री ले चुका होता तो मैं 30 40 50 परसेंट का प्रॉफिट बना लेता। सीरियसली लेना, छोटा सा नोट है तो वो मैं आपको वीडियो के एंड में बताऊंगा आपको क्या टास्क है, उसको कंप्लीट जरूर करना। फिलहाल के लिए आप लोगों से रिक्वेस्ट, वीडियो के नीचे जो लाइक बटन है उसको प्रेस करने में कंजूसी मत करो। अपना कमेंट बॉक्स के अंदर कमेंट डालना मत भूला करो, because मैंने बहुत इस सीजन के अंदर हमने फिफ्टी एक्स, हंड्रेड एक्स के बहुत प्रोजेक्ट फाइंड आउट करे हैं, लेकिन 3 बड़े क्रैश से भी हम टाइमली एग्जिट भी करे हैं। That is way more important, even then more important than finding the gems. Exit करना प्रॉपर टाइम पे मैं मानता हूं सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है। मार्केट में अगर कहा जाता है होल्ड करो, होल्ड करो, होल्ड करो, भाई मैं होल्ड करूंगा फॉर लॉन्गर टर्म, बट मैं एग्जिट करूंगा एट परफेक्ट प्राइस और उसके बाद री एंट्री करूंगा। For example if we exited on thirtieth November fifty eight thousand dollars, आज अगर मैं फोर्टी टू थाउजेंड डॉलर्स पे एंट्री लेता हूं, मेरा एक bitcoin आज लगभग 1.5 bitcoin हो गया है। मैं ऑटोमेटिकली अपनी होल्डिंग्स पोर्टफोलियो साइज को बढ़ा चुका हूं because I started to book the profit rather than just looking at the profit. आप लोगों को यहां पे बताना चाहूंगा, मार्केट के अंदर फियर जो रीजन है, फियर फैक्टर जो है वो आ चुका है आज 15। कल जो मैंने वीडियो बनाई थी तब था वो 24। बहुत लोगों ने कमेंट किया when others are fearful you should take action and take entries. ये बात मैं बहुत बार अक्सर कहता हुआ आया हूँ, लेकिन इस बार सिनेरियो अलग था, तभी मैंने आपको ये बातों को नहीं बोला। लेकिन आज फियर फैक्टर हो गया है 15, जो कि थोड़ा बहुत हम कह सकते हैं, आ, अगर हम यूजुअली साइकिल्स को देखें तो साइकिल्स के अंदर बहुत बार देखा गया है कि जब फियर इतना ज़्यादा बढ़ जाता है तो वहाँ पे काफ़ी बार वेल्स रिएक्ट करते हैं और एक सडन पंप भी देखने को मिलता है। तो मैं आपको यहाँ पे सिंपल सी एक चीज़ बोलना चाहूँगा, बीटीसी तो मेरे को फिलहाल ज़्यादा स्ट्रांग नहीं लग रहा है, that is very very, I am sure about it कि बीटीसी फिलहाल ज़्यादा स्ट्रांग नहीं लग रहा है। फोर्टी टू थाउजेंड डॉलर्स का मार्क आज दो, एक ही दिन के अंदर दो बार रीटेस्ट हुआ है, यानी कि फोर्टी टू थाउजेंड डॉलर्स के वहाँ पे भी वॉल्यूम खास नहीं देखने को मिल रही है। तो I do believe कि हम फोर्टी थाउजेंड का मार्क शायद टेस्ट करेंगे। अगर फोर्टी थाउजेंड का मार्क ब्रेक हो जाता है तो, तो थर्टी फाइव थाउजेंड डॉलर्स तक कोई खास बड़ा सपोर्ट नहीं है, लेकिन फोर्टी थाउजेंड तोड़ना bitcoin के लिए ईजी नहीं होगा, बहुत ही मेजर सपोर्ट है वहाँ पे। I don't believe कि अभी राइट now वो टूट जाएगा, अगर वो टूटा तो साथ में शायद हो सकती है एक बैड न्यूज़ भी हमारे को सुनाई दे। लेकिन मैं आपको बता देता हूँ, जिस बात को शायद कोई और शायद इस वक्त नज़र में भी नहीं ला रहा होगा, वो फैक्टर है first of Feb Chinese new year आ रहा है। हर साल का पैटर्न देख लेना, जब जब चाइनीज़ न्यू ईयर आया है बहुत ज़्यादा कुछ चीज़ें मार्केट के अंदर आई है, फर्ड्स ज़्यादातर क्रिएट हुए because China involve होता है। चाइना जब भी इन्वॉल्व होता है क्रिप्टो के लिए कोई खास पॉजिटिव न्यूज़ तो हमें आज तक ज़्यादातर सुनाई नहीं दी लास्ट मैनी मैनी ईयर्स से। तो इस बार भी I am expecting कि फर्स्ट फेब के आसपास यानी कि हमारे को कुछ अच्छी न्यूज़ शायद नहीं सुनाई देगी। तो I am expecting कि जैन और फेब bitcoin के लिए शायद अच्छा नहीं जाएगा। उसके बाद I have seen lot of patterns, मैं आपको पैटर्न्स नहीं दिखा रहा, मैं आपको अगर आप हिस्ट्री देखोगे, you go on check the history of bitcoin, आपको दिखाई देगा मार्च एंड अप्रैल का महीना काफ़ी हद तक ठीक ठाक जाता है। तो दो two months I do believe हमारे को अच्छा प्रॉफिट लेने का मौका मिल सकता है। फिलहाल वॉल्यूम नहीं दिखाई दे रही है, यस यहाँ से हो सकता है, हो सकता है, I am not sure about it, I am clearly telling, मैं यहाँ पे ये नहीं बता रहा कि ये होगा ऐसा होगा, but I am telling you यहाँ पे एक अपॉर्चुनिटी जरूर बन रही है। हम एस I P apply करते हैं बहुत सारे ऑल्ट कॉइन के अंदर। एस I P का मेन जो कहते हैं ना, हम कहते हैं ना अगर, अ, क्रिकेट है तो सचिन तेंदुलकर हम कंपेयर करते थे, वैसे ही अगर मैं बात करूं तो bitcoin is the most important thing in crypto currency, हम उसके ऊपर एस I P क्यों ना अप्लाई करें। तो अभी फिलहाल फोर्टी टू थाउजेंड डॉलर्स के आसपास हम छोटी मोटी एंट्री बना सकते हैं, because यहाँ से अगर मूव अप ऊपर हो गया और दोबारा से पचास पचपन हज़ार बावन हज़ार चला गया तो we will miss this opportunity. तो I will say जो हमारा पच्चीस परसेंट हमने एंट्री लेनी थी, अगर आपने ले ली है तो भूल जाओ, नहीं ली है तो राइट now वो दस बीस परसेंट की एंट्री bitcoin के अंदर बनाओ। bitcoin अगर फोर्टी थाउजेंड डॉलर्स का तो मार्क तोड़ जाए तो हमारे को और वेट करना है, एंट्रीज नहीं लेनी है। Thirty thirty five thousand dollars के बीच में I do believe हमारे को बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटीज और एंट्री मिल सकती है। और थर्टी थाउजेंड का mark I really don't believe कि वो फिलहाल टूट सकता है। अगर टूटेगा या मार्केट और वीक लग रही होगी, I will make another video और उस दिन का ओपिनियन मैं आपको बताऊंगा। मैं अभी करंट सिचुएशन की बात कर रहा हूं, हमें अभी क्या करना चाहिए, जैसे कि मैंने कल की वीडियो में बताया था आपको कि market is not at all looking good, market के अंदर वॉल्यूम नहीं दिखाई दे रही है और मार्केट bitcoin जो है वो वीक लग रहा है और फोर्टी टू थाउजेंड डॉलर को टेस्ट करता हुआ दिखाई दे रहा है। रात रात के अंदर वो काम हो गया।
फिलहाल मेरे को लग रहा है BTC forty two thousand dollars को दो तीन बार टेस्ट कर चुका है। It should break forty two thousand dollars और वो यहाँ से फोर्टी थाउजेंड डॉलर्स के आसपास जा सकता है। लेकिन हमारे को वो रिस्क ना लेते हुए 10% की एंट्री bitcoin में अभी बना लेनी चाहिए, इनफैक्ट 15% की बना लेनी चाहिए। उसके बाद अगर फोर्टी थाउजेंड डॉलर्स के मार्क को होल्ड करता है और वहां से जरा सा भी ऊपर जाता है तो we can take entry, second entry at forty thousand five hundred dollars. अगर फोर्टी थाउजेंड भी टूट जाता है we have to wait, simple. Forty thousand भी टूट जाता है we have to wait, because bears के कंट्रोल में बहुत कुछ आ चुका होगा। और अगर एग्जैक्ट हिस्ट्री रिपीट हुई तो 2022 शायद इतना अच्छा ना जाए, because मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था it is year of expectation, जहां पे हम एक्सपेक्टेशंस करते जाएंगे, करते जाएंगे, करते जाएंगे and everyone will keep on telling you hold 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 and hold, और आपका पोर्टफोलियो वो आसमान के लेवल से ज़मीन के लेवल पे आ चुका होगा and you will be only holding. तो हमने जो अभी एग्जिट किया थर्टीएथ ऑफ नवंबर को, अगर हम आ, यहाँ पे अभी हम देखें तो सत्तर परसेंट ऑलरेडी या उससे भी नीचे ऑलरेडी वो ऑल्ट कॉइन चीज़ें आ चुकी है। तो अगर हम बॉटम पे, बॉटम नहीं तो एक बेटर प्राइस के ऊपर अगर एंट्री लेते हैं तो उसमें कुछ बुरा, बुरा नहीं है। We are all here for crypto currencies, we are all here for bitcoin. Bitcoin कहीं नहीं जा रहा। Bitcoin का हमारा एम सिर्फ ये है कि हमारे को अपने नंबर ऑफ bitcoin बढ़ाने हैं। जहां 58 पे बेचा, 42 पे कुछ एंट्री ले ली, 40 के ऊपर कुछ एंट्री ले ली, 35 के ऊपर कुछ एंट्री ले ली। We have now double double bitcoin just doing this. तो we are there into crypto. हम क्रिप्टो bitcoin कहीं नहीं जा रहा। हम bitcoin को चाहते हैं एक लाख डॉलर देखना, वो शायद इस साल होगा कि नहीं होगा, नो वन नोज। कुछ लोग आपको क्लेम करेंगे इस साल सुपर साइकिल जाएगी, जो कि पिछले साल कही जा रही थी, अभी फॉल आ गया है, तो they are saying don't sell your crypto because you will never get the opportunity. लेकिन एट the end उन्होंने सेल नहीं किया, इसीलिए वो आपको भी यही बात बता रहे हैं। बट हमने तो अच्छे टाइम पे सेल किया है। We are trying to buy at a better price, that's it. हम क्रिप्टो के साथ हैं, हम क्रिप्टो के साथ लंबा रहेंगे। और क्रिप्टो को मैं मानता हूँ bitcoin एक लाख डॉलर हमने 2017 के अंदर ये बात कही थी, शायद याद होगा, one bitcoin will equal to one Jaguar, जो कि इस साल पूरा हो चुका है, 2021 में पूरा हो चुका है। एक bitcoin से एक जैगुआर आ जाएगी, अब फिलहाल आ जाती है जब वो 50 लाख लगा था, 52 लाख लगा था। तो वैसे ही मैं मानता हूं bitcoin एक लाख डॉलर जाने से कोई नहीं रोक सकता, आज नहीं तो कल वो जाएगा। लेकिन हमारा एम है bitcoin को बढ़ाना है। फिलहाल अब आपका बता देता हूं टास्क क्या है। टास्क है आज आपको सारे के सारे जितने भी आईडीओ प्लेटफॉर्म्स है, लॉन्च पैड्स है, C D fi, paid ignition, pools, Polkastarter, red kite, Oxbull, जितने भी आईडीओ प्लेटफॉर्म्स है उनके जितने भी नए प्रोजेक्ट्स लॉन्च हुए लास्ट थ्री फोर मंथ्स के अंदर, लिस्ट बनाओ। 200 प्रोजेक्ट लॉन्च हुए, 300 हुए कि 400 हुए, हर प्रोजेक्ट को जाके ट्विटर पे और टेलीग्राम पे फॉलो कर लो।
फाइंड आउट करो, उन पूरी लिस्ट को बनाओ, एक नोटबुक बनाओ और उस प्रोजेक्ट के अंदर फाइंड आउट करो किसकी कम्युनिटी बड़ी है, पहली चीज़। दूसरी चीज़, क्या उनके ट्विटर हैंडल के ऊपर कोई बातें करी जा रही है that we will be bringing something in about week time, something like that, और वो क्या प्रोजेक्ट इस वक्त बहुत ज़्यादा नीचे आ चुका है और अब वो उनकी न्यूज़ेज आनी शुरू हो रही है, क्या कम्युनिटी बहुत बड़ी है, क्या टीम बैकर्स अच्छे हैं, वहाँ पे आपको अपॉर्चुनिटीज मिल सकती है बियर मार्केट के अंदर भी पचास परसेंट सौ परसेंट प्रॉफिट कमाने की। बहुत सारे आपको प्रोजेक्ट दिखा दूंगा अभी भी मार्केट के अंदर हंड्रेड परसेंट जाते हुए, जिनकी आपको न्यूज़ का हिंट मिला, आपने एंट्री ली और आपने पैसा प्रॉफिट कमाया। इस चीज़ को सीरियसली लो, ट्विटर हैंडल को हर प्रोजेक्ट के सीरियसली लो। वहाँ पे अगर अनाउंसमेंट होती है गेम लॉन्च की, अगर अनाउंसमेंट होती है लैंड सेल की, अगर अनाउंसमेंट होती है बिग पार्टनरशिप, अगर अनाउंसमेंट होती है big exchange listing coming, take advantage. दस बीस तीस चालीस पचास परसेंट बनाना इन नए प्रोजेक्ट के साथ जहां पे वॉल्यूम बहुत लो है, बड़ी बात नहीं है। आप लोग इस टास्क को सीरियसली लेना। चार सौ अगर आईडीओज आए हैं, आईजीओज आए हैं, उनको फॉलो कर लो, because वहां पे वॉल्यूम कम है, क्राउड ज़्यादा है, कम्युनिटी ज़्यादा है, वॉल्यूम अभी कम है। लेकिन अगर उनकी न्यूज़, अगर उनकी गेम लाइव होने जा रही है, फॉर एग्जांपल स्टार एटलस जिसकी गेम अभी तक आई नहीं है, जिसकी कम्युनिटी बहुत बड़ी है और एफ टी एक्स जैसे एक्सचेंज पे भी आया हुआ है, अगर उसकी न्यूज़ की गेम अपडेट आ रही है ट्विटर के ऊपर कि we are launching in ten days, counter होना शुरू किया है, अरे भाई इतना बढ़िया मौका है वो पैसा कमाने का कि मार्केट बुल हो बियर हो फर्क नहीं पड़ता, हम पैसा तब भी कमा जाएंगे। This is a golden tip for you guys, इसको मिस मत करो। नए प्रोजेक्ट्स के अंदर वॉल्यूम बहुत कम होती है, rather than putting your money into X R P, Ripple right now, putting your money into Bit Shiba और into Dogecoin, I will suggest you put the money for very short time interval, short time interval ना, लंबे टाइम की बात नहीं कर रहे हम। जैसी न्यूज आई पैसा लगाया, बीस परसेंट बनाए, बाहर हो गए पूरे पैसे के साथ। अगर आपको प्रॉफिट रखना है रख सकते हो, लेकिन एटलीस्ट सीड मनी अपने घर, ये आपको स्ट्रैटेजी को अप्लाई करना चाहिए। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के अंदर। फिलहाल bitcoin एंड ऑल्ट कॉइन का स्टेटस कोई खास अच्छा नहीं है। मैंने आपको बताया था metaverse and play and earn के प्रोजेक्ट्स और एनएफटी प्रोजेक्ट्स भी फिलहाल वीक और वीक होते जा रहे हैं, और वैसा ही कल के फॉल के बाद भी और ज़्यादा दिखाई दिया है, जहां पे वेब थ्री पॉइंट ओ के प्रोजेक्ट्स ने ज़्यादा अभी भी डिप नहीं दिखाई है। अगर आपने ध्यान से देखा है तो वेब थ्री पॉइंट ओ के प्रोजेक्ट्स ने अभी भी ज़्यादा डिप नहीं दिखाई है। ट्राई करेंगे और अपॉर्चुनिटी को फाइंड करने का, और मैं ट्राई करूंगा बहुत सारे नए प्रोजेक्ट्स जैसे कि वेब थ्री पॉइंट ओ के अंदर कुछ इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट्स है तो उनका पूरा रिव्यू करने का कि वो क्या कर रहे हैं मार्केट में। आने वाले वक्त में शायद एक क्वेश्चन आप लोगों से पूछूंगा and I might even get lot of help from you guys. Question मैं अभी पूछ लेता हूं, ट्राई करो कुछ अच्छे प्रोजेक्ट जो कि आप लोगों को अगर दिखाई दे रहे हो मार्केट के अंदर, जो कि कुछ यूनिक कर रहे हो मार्केट के अंदर, जिसकी ब्लॉकचेन इंडस्ट्री को बहुत ज़रूरत है। कमेंट बॉक्स में डालो, मेरे तक रीच करो। I will study the project. If it is very good I will bring it on my channel so that everyone can take advantage in long term from those projects. आज के लिए इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में बहुत जल्दी। उम्मीद करता हूँ हमारी हर वार्निंग के बाद और हमारी हर कॉल के बाद आप एक अच्छा प्रॉफिट बना रहे होंगे and we might be late but we will be at least safe. मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care and have fun and make sure you have like the video and put your comment as well in the video.